हलो फ्रेंड मैं रवी रवी स्टडी में आपका स्वाग करता हूँ दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे सुभास्चंद्र बोस के बारे में आप लोग देख रहे हैं फोटो में सुभास्चंद बोस का फोटो है तो आएए सुरू करते हैं सुभास्चंद सुभाचन बोस के स्वामान जैसा कोई दूसरा व्यक्ति नहीं है एक महान सेना पती थे ये बीर सैनिक थे राजनितिक के अदबुद खिलारी थे और इनके बारे में जितना कहा जाए उतना कम है तो चलिए आएए हम एक एक कटकर इनके बारे में पढ़ते हैं सुभाचन बोस का जन्म 23 जन्वरी 1897 इसवी को हुआ था कहाँ पे हुआ था उरीसा के कटक सहर में हुआ था इनके पिता का नाम जानकी नाथ बोस था प्रभावती और जानकी नाथ बोस जानकी नाथ बोस उनके पिता जी है सुभास्चन बोस का इनको कुल मिलाकर 14 संतान थे कितने थे 14 संतान थे और जिन में से छो बेटियां थी छो बेटियां थी और आठ बेटे थे आठ बेटे थे ठीक है दोस्तों और सुभास्चन बोस नौवी पुत्र थे सुभास्चन बोस उसमें से कितने पुत्र है नौवी नंबर के पुत्र थे सुभास्चन बोस चौदह में से और पांचवे बेटे थे नौवी नमबर के पुत्र थे और पांचवे नमबर के वे बेटे थे ठीक है दोस्तो अपने सभी भाईयों से बहुत प्यार करते थे लेकिन सबसे ज्यादा अधिक लागाओ सहद चंद्र से था सहचंद्र उनके भाई थे दोस्तो और सुभाष्चन बोज यो कि यह हुए थे उन्हें सभाष्चन बोज में अपनी कॉलेज सिक्षा की शुरुवाती कलकत्ता के प्रेसेडेंटी कॉलेज से में दाखिल किया में उन्होंने इंटर के परिक्षा में फर्स्ट किया था ठीक है अभी अभी उनका उसका नाम आई ए इस हो गया है इंडियन एडियर्टिव सर्विस यह मैं विडियो परहाच वहु हूं उस समय का बंगाल के गोवर्नर जन्रल हुआ करता था उसमय बंगाल गवर्नर जन्रल लाड करणिमालीस लाडी करणिमालीस का कार्काल 1786 से लेजाए सत्रासों त्रियारमे तक लाता है और इन्हें के समय में लोर्ड गार्नेर मालिस के समय में आजाद हिन्द फोज के अस्ठापना किये थे जनद हिन्द फॉज के रोप में उन्हें जाना जाता है अजांद फोज का अगठन अगस्त 1942 में हुआ था ये भी बात आपको ध्यार में रखना है नेता जी सुभाष्चन बोश आजाद हिंद फोज के संपसा चार जुलाई कि 1944 को बर्मा पहुचते हैं और यहीं पर उन्हों ने अपना एक परसिद नाला दिया था तुम मुझे खुन दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा ये आप लोग जानते हैं को न दिया था नाला सुभाष्चंद्र बोश ने ठीक है दोस्तो तुम मुझे खुन दो मैं तुम केल में बताऊंगा बस आप लोग का काम है साथ देने का हमारे साथ आप लोग चलिए विश्वास कीजिए कि आप लोग जरूर सकल होंगे अचानक से 18 अगस्त 1945 को सुभाष्चंद्र बोश की मृत्व हो जाती है जीवन और मृत्व आज तक सुभाष्चंद्र बोश का अं कोई काता है अंग्रेजों ने उनको गोली से मार दिया कोई काता है अलग अलग मान की अलग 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 तीपनिया आते हैं अभी तक इसका क्लियर नहीं हुआ है नेक्स्ट मैं वीडियो पंडी जवाहलल नहरूप बनाऊंगा तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लागा हमको जरूर कमेंट में कहिएगा अगर दोस्तों मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लें लाइक कर दें चैनल बहुत बहुत धन्यवास थैंक्यू थैंक्यू सो मच